Hello Guys, फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल लर्निंग टिप्स में। आज की हमारी इस video में हम करेंगे हिंदी व्याकरण का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक क्रिया। क्रिया जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं VERB। VERB की वीडियो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। VERB की वीडियो देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप link को क्लिक करें, वो वीडियो आपको दिख जाएगी। अब हम करते हैं क्रिया। क्रिया किसे कहते हैं, क्रिया के भेद कितने हैं, क्रिया के एग्जाम्पल कितने हैं। तो चलो आओ मेरे साथ करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहले हम देखते हैं क्रिया की परिभाषा। जिस शब्द अथवा शब्द समूह के द्वारा किसी कार्य के होने अथवा करने का बोध हो उसे हम कहते हैं क्रिया, जिससे हमें पता चले कि ये कोई काम हो रहा है। जैसे हमने VERB में किया था, VERB का भी क्या काम था, किसी काम का होने का पता चलना कि एक्शन कौन सा हो रहा है। वैसे सेम क्रिया, क्रिया से हम पता चलता है कि काम क्या हो रहा है। उदाहरण है इसकी, जैसे सीता गा रही है, गा यहाँ पे क्या है, काम कर रही है वो। वह पानी पी रहा है, मोहन कॉलेज जा रहा है। ये सारे क्या हो गए, क्रिया है। ये गा रहा है, पी रही है, जा रहा है। दिए गए उदाहरणों में गा रही है, पी रहा है या जा रहा है शब्द कार्य करने का बोध करा रही हैं कि ये काम हो रहा है। इससे पता चलता है कि क्या काम हो रहा है, कौन सा एक्शन किया जा रहा है सेंटेंस में। इनसे किसी कार्य के करने अथवा होने का बोध हो रहा है, अतः ये सब क्या है, क्रियाएं हैं। ये धातु क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है कि क्रिया का मूल रूप कौन सा है, धातु। जैसे लिख, पढ़, जा, खा, गा, रो आदि, ये सारे धातु रूप हैं। इन्हीं से बन जाते हैं, लिख से बन जाता है लिखता या लिखना, पढ़ से बन जाता है पढ़ता, जा से बन जाएगा जाना आदि क्रियाएं बनती हैं। तो जो क्रिया का मूल रूप है वो है धातु। इसी से हम आगे प्रत्यय लगा के उसके आगे या पीछे लगा के हम इसका रूप बदल सकते हैं, ये क्रियाएं बन जाती हैं। नेक्स्ट है क्रिया के भेद। कर्म के आधार पर क्रिया के भेद हैं, संरचना के आधार पर भी क्रिया के भेद हम देखेंगे आगे, और है काल के आधार पर क्रिया के भेद। तीन कैटेगरीज में आगे इनके भेद को आगे डिस्क्राइब किया गया है। कर्म के आधार पर कौन-कौन से भेद हैं इनके, संरचना के आधार पर कौन-कौन से भेद हैं इनके, और काल के आधार पर कौन-कौन से इनके भेद हैं। पहले हम करते हैं क्रिया कर्म के आधार पर क्रिया के भेद की। कर्म के आधार पर कौन से भेद हैं? कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं, कौन-कौन से हैं? अकर्मक क्रिया एंड सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया एंड अकर्मक क्रिया। अब देखते हैं कि सकर्मक क्रिया कौन सी होती है एंड अकर्मक क्रिया किसको कहते हैं।
पहले हम देखते हैं सकर्मक क्रिया। जिस क्रिया के कार्य का फल कर्ता को छोड़ के कर्म पर पड़े उसे सकर्मक कहते हैं कि उसका जो काम हो रहा है वो कर्ता पे प्रभाव नहीं पड़ रहा, उसका पड़ रहा है कर्म पे, उसमें कर्म होना बहुत जरूरी है, अर्थात इन क्रियाओं में कर्म अवश्य है। जैसे एग्जाम्पल से हम अच्छी तरह से समझ लेते हैं कि क्या कह रहे हैं। जैसे हरी आम खाता है, यहाँ आम क्या है? कर्म है, आम कर्म है, और खाता, खाता क्या है? क्रिया है। क्रिया खाता है का फल कर्म आम पर पड़ रहा है, कर्म यहाँ पे क्या है? आम, और खाता यहाँ पे क्या है? क्रिया। प्रश्न करने पर कि हरी क्या खाता है, हम पूछेंगे कि हरी क्या खा रहा है, तो उत्तर हमें क्या मिलेगा? आम। हमें ये नहीं मिलेगा कि खाता है, क्रिया का आंसर नहीं आएगा, यहाँ पे आंसर मिलेगा कि आम। तो आम यहाँ पे क्या है? कर्म। अतः खाना क्रिया सकर्मक क्रिया है, जो खाना क्रिया है वो सकर्मक होगी। इसका आगे क्या आया? इसका कर्म। नेक्स्ट देखते हैं अकर्मक क्रिया। ये बिल्कुल सकर्मक क्रिया से ऑपोजिट है। जिन क्रियाओं में कोई कर्म नहीं होता, इसमें कर्म होता ही नहीं है, सीधा सीधा इफेक्ट इसका कर्ता पर पड़ता है, वे अकर्मक क्रिया कहलाती है। इसका उदाहरण देख लेते हैं हम। जैसे बच्चा रोता है, इन वाक्य में क्रिया करने वाला कौन है? बच्चा, जो एक कर्ता है। यहाँ पर किसी क्रिया का सारा फल पड़ रहा है, क्रिया पर ही सारा फल पड़ रहा है, कर्म तो इसमें है ही नहीं है। अतः रोना अकर्मक क्रिया है। प्रश्न पूछने पर बच्चा क्या रोता है, ऐसे कोई पूछेगा प्रश्न कि बच्चा क्या रोता है, तो इसका कोई उत्तर नहीं मिलेगा, या फिर कह देंगे कि आप प्रश्न ही गलत पूछ रहे हो। नेक्स्ट देख लेते हैं हम संरचना के आधार पर क्रिया के भेद कौन कौन से हैं। संरचना के आधार पर क्रिया के हैं पांच भेद: संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणा, प्रेरणार्थक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया एंड नेक्स्ट है कृदंत क्रिया। अब हम इनको सारे को वन बाय वन देख लेते हैं, इनका डेफिनेशन की परिभाषा की ये क्रिया कौन सी होती है। सबसे पहले है संयुक्त क्रिया। जब दो या दो से अधिक क्रियाएं मिलकर किसी पूर्ण क्रिया को बनाती हैं, दो क्रियाएं आती हैं या उससे ज़्यादा क्रियाएं आती हैं, तो उसे हम कहते हैं संयुक्त क्रिया। जैसे वह पढ़ नहीं सकता, पढ़ भी क्रिया और सकता भी क्रिया, दोनों क्रियाएं ने मिलके एक सेंटेंस बनाया, इसको हम कहते हैं संयुक्त क्रिया। नेक्स्ट है नाम धातु क्रिया। जो नाम, संज्ञा, विशेषण या सर्वनाम शब्द धातु के समान प्रयुक्त हो उन्हें हम नाम धातु कहते हैं, तथा नाम धातुओं से जो क्रियाएं बनती हैं उन्हें हम नाम धातु क्रियाएं कहेंगे उनको। जैसे शर्म से बन गया शर्माना।
नेक्स्ट है प्रेरणार्थक क्रिया। इसके नाम से पता चलता है जब किसी से प्रेरणा मिले, काम करने की मोटिवेशन मिले। परिभाषा, जिस क्रिया से यह पता चले कि कर्ता स्वयं कार्य कार्य ना करके किसी दूसरे को उसके कार्य की करने की प्रेरणा देते हैं, उसे हम कहते हैं प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे रोहन सोहन से काम करवाता है, तो वो खुद काम नहीं कर रहा, वो करवा रहा है काम, प्रेरणा देके उसको किसी चीज़ का लालच देके, मोटिवेशन देके वो काम करवा रहा है। नेक्स्ट है पूर्वकालिक क्रिया। जिस क्रिया से पहले यदि कोई अन्य क्रिया आ जाए कि काम इस वो हो रहा है उससे पहले कोई और काम आ जाए, यहाँ एक कार्य समाप्त होकर दूसरा काम किया जाए, एक काम खत्म हो गया दूसरा हमने साथ में ही कर लिया, उसे हम कहते हैं पूर्वकालिक क्रिया। जैसे तुम खाना खाकर सो गए थे, खाना भी खा लिया पहली क्रिया है, दूसरा है सोना, दो क्रियाएं हो गई यहाँ पे, खाना खा लिया और साथ में दूसरी ही क्रिया स्टार्ट होगी कि वो सो गए थे। नेक्स्ट है कृदंत क्रिया। इन क्रियाओं का निर्माण कृत प्रत्ययों के योग से होता है, वे कृदंत कहलाते हैं। वे क्रिया के पद जो क्रिया शब्दों के साथ प्रत्यय लगने पर बनते हैं उन्हें हम कृदंत क्रियापद कहते हैं। जैसे लिख से बन गया लिखना, इसके पीछे प्रत्यय लग गया, पीछे मतलब कुछ लगाकर लिख से बन गया लिखता या लिखकर। तो लिख हमारे पास धातु रूप है, मूल रूप है, उसको हम प्रत्यय लगाकर हमने क्या बना दिया, लिख से बन गया लिखना, लिखता और लिखकर। नेक्स्ट हम देखते हैं काल के आधार पर क्रिया के भेद कौन कौन से हैं। जिस काल में क्रिया संपन्न होती है उनके अनुसार क्रिया के तीन भेद हैं। तीन भेद बताए हैं इन्होंने कि जैसे काल होते हैं कि कौन कौन से काल में कौन सा काम हुआ है। जैसे पहले है भूतकालिक क्रिया। भूतकाल आपको पता है जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं पास्ट, जो चला जा चुका है, चला गया है। नेक्स्ट है वर्तमानकालीन, जो चल रहा है अभी, प्रेजेंट है। नेक्स्ट है भविष्य काल, जो भी आएगा, फ्यूचर। तो अब हम इनको देखते हैं, इनकी परिभाषा और उदाहरण। पहले है भूतकालिक क्रिया। क्रिया का वह रूप जिसके द्वारा बीते समय में कार्य के संपन्न होने का बोध होता हो कि वो चला गया टाइम, पास्ट में ये काम हुआ था, उसको हम कहते हैं भूतकालिक क्रिया। जैसे शाम स्कूल चला गया है, वो जा चुका है, स्कूल चला गया है, पास्ट में ये काम हो चुका है, भूतकाल में हो गया ये क्रिया। नेक्स्ट, मैं कल मेले में गया था, कल गया था, ये काम हो चुका है। तो इन सभी को हम कहते हैं भूतकालिक क्रिया की जो पास्ट का काम बता रहा है कि हमने पास्ट में ये काम किया था। नंबर दो पे है वर्तमानकालिक क्रिया। क्रिया का वह रूप जिससे वर्तमान समय में कार्य के संपन्न होने का बोध होता है। वर्तमान मीन्स प्रेजेंट की काम अभी चल रहा है वो काम।
जैसे मैं खाना खा रहा हूँ, अभी भी वो खाना खा रहा है, वर्तमान में हो रहा है ये काम। वह पुस्तक पढ़ रहा है, स्टिल हिज वो पढ़ रहा है बुक। तो ये वर्तमान का बता रहा है कि कर रहा हूँ, पढ़ रहा है, ये सारी चीज़ें क्या हो रही है, वर्तमान में क्रिया हो रही हैं ये। नेक्स्ट है भविष्य काल। भविष्य जो अभी टाइम आएगा, फ्यूचर की बात हो रही है यहाँ पे। परिभाषा, क्रिया का वह रूप जिसके द्वारा आने वाले समय में कार्य के संपन्न होने का बोध हो, कि टाइम अभी आएगा वो, उसमें काम होगा वो, भविष्य काल क्रिया कहते हैं। जैसे हम कल अमेरिका जाएंगे, अभी जो कल आएगा ना उसमें जाएंगे हम, ये फ्यूचर में अभी काम होगा, हुआ नहीं है अभी। वह शाम को पढ़ने जाएगा, तो ये जाएंगे जाएगा, ये सारी क्या है, भविष्य काल की बातें हैं, फ्यूचर की बातें वो बता रहे हैं कि ये काम हम करेंगे। तो इसमें हमने देखी क्रिया की परिभाषा, क्रिया के भेद की कितने टाइप्स में क्रिया को आगे डिस्क्राइब किया गया है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.